तो हेलो स्टूडेंट्स, तो अभी तक हम लोगों का सेक्शन 2A का जो पहला वाला पार्ट था इवोल्यूशन थ्योरीज वगैरह वो सब खत्म हो गया था। अभी हम लोग क्या बात कर रहे थे, ये प्राइमेट वाला पूरा हम लोग बात कर रहे थे, ठीक है। तो अभी आपको बताया था कि भाई ये मैथमेटिक्स की तरह इसमें आप जितना ज़्यादा डायग्राम वगैरह ये सब बना के आओगे इसमें आपको शॉर्ट शॉर्ट मार्किंग मिलेंगे और मार्क्स फर्चिंग आंसर इसमें ज़्यादा ईजिली बन जाएगा कंपेरेटिवली अगर हम सेक्शन 2B वाले को चूज़ करते हैं। तो इसमें भी पता है कि आपको देखिए चार टाइप के क्वेश्चन बेसिकली आपके रिपीट हो रहे हैं बार बार। मैन और एप में डिफरेंसेस वगैरह, प्राइमेट ऑर्डर की कुछ कैरेक्टरिस्टिक, तो प्राइमेट ऑर्डर क्या है, फिर उसमें जो एप वगैरह आते हैं वो, सोशल लाइफ और main place in animal kingdom, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग अभी जो स्टार्ट करेंगे, हम लोग स्टार्ट करेंगे man place in animal kingdom से। तो यहाँ से चालू करेंगे, फिर उसके बाद हम प्राइमेट्स पे आएंगे। तो देखिए जैसे आप ये देखेंगे man place in animal kingdom से मतलब क्या है, जो हमारे एंथ्रोपॉइड्स है, प्राइमेट्स हैं, उसमें तीन चीज़ें मेन है, मंकी रहते हैं, एप रहते हैं, मैन रहता है, ठीक है। मंकी में दो टाइप के मंकी रहते हैं, new world monkey, old world monkey, ठीक है। फिर एप रहते हैं, एप कौन से हो जाए, जैसे अपने चार जो है, जैसे गिबन, ओरेंगटम, गोरिल्ला, चिंपैंजी, ये सब, ठीक है। जैसे गिबन को हम लेसर एप बोलते हैं, ओरेंगटम, गोरिल्ला, चिंपैंजी को हम ग्रेटर एप बोलते हैं, ठीक है। मैन जो था उसमें हम क्या बोलते हैं, बाइपेडल है, कल्चर है, टूल मेकर है, ये सब है। तो बेसिकली यही है कि मैन जो है वो इसमें आता है। एंथ्रोपॉइड ग्रुप किसके अंदर है, प्राइमेट के अंदर है, ऑर्डर के अंदर है। तो हम क्या बोलते हैं कि आदमी क्या है, मैन क्या है, मैन एक प्राइमेट है, वो ऑर्डर हो गया हमारा। फिर हमारी जो पूरी क्लास चल रही है वो कैसी कैसे चल रही है, प्लेस ऑफ मैन। तो अब ये वाला पूरा समझ लीजिए, place of man in animal kingdom, ठीक है। तो पहला हमारा टॉपिक क्या चल रहा है, place of man in animal kingdom, PLAC, place of man in animal kingdom. देखिए इसे याद करने का पहला तरीका देखिए, याद करने का तरीका कैसे क्या रहेगा। आप ऐसा मान लीजिए कि एक राजा है वो चेस खेल रहा है, ठीक है, और चेस क्या राजा है तो थोड़ा अनोखा खासा चेस खेलेगा, तो उसका जो चेस है वो ग्रीन कलर का है, उस पर आग लगी हुई है, ठीक है। तो ये कि king play chess on fire green squares, ठीक है। हट गया होगा तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे वो पूरा बता देंगे वापस से, ठीक है। देख रहे हैं आप लोग, king play Chess on fire green squares, ठीक है। तो ये तरीका हो जाएगा आप याद करके एक्रोनिम टाइप का कि एक राजा वो चेस खेल रहा है फायर ग्रीन स्क्वायर्स पर, चाहे तो आप play KING king PLY play CHESS chess on fired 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 green squares. तो स्क्वायर शेप का तो रहती है चेस, हमारे स्क्वायर स्क्वायर क्या रहता है, उसमें आग लगी हुई है ग्रीन कलर का, तो बस ये हम बोल रहे हैं कि फायर ग्रीन स्क्वायर पे किंग चेस खेल रहा है, तो इसका एक्रोनिम वही याद हो जाएगा। तो सबसे पहले क्या आता है सर, सबसे बड़ी कैटेगरी क्या आती है हमारी किंगडम, किंगडम, किंगडम के बाद क्या आता है फाइलम, फाइलम के बाद क्या आती है हमारी क्लास, तो किंगडम पी से फाइलम, फिर क्लास, ठीक है, फिर क्लास के बाद आता है ऑर्डर, ऑर्डर के बाद क्या आती है फैमिली, फैमिली के बाद जीनस, जीनस के बाद स्पीसीज। फिर इसमें बहुत सारे डिवीजन अंदर रहते हैं, जैसे फाइलम में सब फाइलम, क्लास में सब क्लास, ऑर्डर में सब ऑर्डर, इंफ्रा ऑर्डर, बहुत सारी चीज़ रहती है कि हमें सिर्फ मेन मेन चीज़ें याद रखनी, ठीक है। तो अगर आपको याद तो सबसे पहले आपको ये ऑर्डर याद होना चाहिए कि कैसा ये ऑर्डर चलता है। King play chess on fire green square, उसी हिसाब से हमारा आ जाता है kingdom, phylum, class, order, family, genus और फिर स्पीशीज, ठीक है। तो अगर मैन की बात करें तो मैन जो है वो एनिमेलिया किंगडम में आता है, ठीक है, मतलब एनिमल वाला किंगडम हमारा वही हो गया एनिमेलिया, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं आपको। ध्यान हो आपको, अगर हमने एवोल्यूशन वाले में पूरा बनाया हुआ था, अगर आप ऑर्गेनिक एवोल्यूशन वाला पीपीटी देखेंगे, ठीक है, तो ये सब था कि मैन क्या एनिमेलिया। अब एनिमेलिया के अंदर वो क्या क्या है, तो वही चीज़ें सारी डिसाइड होती है। तो ये वाला ऑर्गेनिक एवोल्यूशन में हमने बनाया था, ध्यान है आपको, तो प्लांट या फंगी एनिमेलिया, तो एनिमेलिया किंगडम के अंदर मैन की अब क्या प्लेस है, तो ये पूरा आता है कि place of man in animal kingdom, ठीक है। 2 मिनट बस, ठीक, तो अभी समझ लिए, फिर अपन इसको पूरा डिक्टेट कर देंगे। तो किंगडम उसका एनिमेलिया हो गया। तरीका आपको क्या बताया था, king play chess on fire green square, तो kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ठीक है। किंगडम क्या हो गया हमारा एनिमेलिया, फाइलम हमारा क्या हो गया कोडेटा, कोडेटा फाइलम क्या बोलते हैं because of spinal cord और नर्वस सिस्टम है ह्यूमन के पास, ठीक है। फिर sub phylum Vertebrata, Vertebrata phylum के अंदर की category sub phylum, sub phylum Vertebrata क्यों, क्योंकि हमारा जो स्पाइनल कॉर्ड है बोनी सेगमेंट से मिलकर बना हुआ है, ठीक है, स्केलेटल स्ट्रक्चर, वो हो गया हमारा सब फाइलम वर्टिब्रेटा। फिर क्लास हमारी कौन सी है मैमल, मैमल के 2-3 स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक होती है, जैसे कि पेक्टोरल मेमे जो हम बोलते हैं निपल्स वगैरह और जो मेमे है वो सब, ठीक है। तो पेक्टोरल मेमे, ब्रेस्ट मेमे, ये सब, और सकलिंग ऑफ यंग वन, तो जो यंग वन रहता है वो इन्हीं को सक करता है, इससे उसे मिल्क प्रोड्यूस होता है, तो वो हो गया हमारा मैमल, ठीक है।
सब क्लास यूथेरिया है क्योंकि बेबी जो है वो मैटरनल वूम के अंदर होता है, ठीक है। दो टाइप के होते हैं, या तो एग से हो सकता है, फिर मैटरनल वूम के अंदर बेबी का डेवलपमेंट होता है, तो वाली चीज़ आ गई, तो इसलिए सब क्लास यूथेरिया है। तो अगर आप ये मेन मेन भी याद रखेंगे, सब क्लास और सब फाइलम छोड़ भी देंगे तो इतना अंतर नहीं पड़ेगा, ठीक है। फिर ऑर्डर आपका क्या रहेगा, प्राइमेट। हाँ, प्राइमेट का हम पूरा ऑर्डर याद करेंगे तो यहाँ पे आप सब ऑर्डर, इंफ्रा ऑर्डर सब कुछ याद कर सकते हैं। फिर फैमिली होमिनिडे, जीनस होमो और स्पीसीज क्या है, होमो सेपियन। होमो के अंदर हम लोग क्या बोलते हैं, only surviving species is homo sapien, ठीक है। तो ये पूरी प्लेस ऑफ मैन रहती है। चाहे तो आप ये पहले वाला वीडियो रोक के वाला एक बार बना लिए, पूरा समझा दिया, अब थ्योरी बना लेंगे। तो वीडियो पॉज करके एक बार पूरा ऐसे करके लिख लीजिए और फिर इसी को हम थ्योरी में लिख देंगे। अगर थ्योरी आएगी तो आपको कैसे क्या एग्जाम में लिखना रहेगा। तो फिर लिखिए, each primate is a member of animal kingdom, ठीक है। अब आते रहिए कि animalkingdom तो हो गया, अब animalkingdom के अंदर कैसे कैसे आ रहे हैं। तो सबसे ऊपर लिखे man is a member of order primate and each primate is clearly a member of animal kingdom, ठीक है। तो ये होता है कि हम animalkingdom पे आ गए। नेक्स्ट पॉइंट पर जाइए, because of spinal cord and nervous system, because of spinal cord and nervous system mankind belongs to phylum of chordates, CHORDATS, chordates, ठीक है। फिर because of spinal column of bony segments and associated skeletal structure man belongs to subphylum of vertebrate। हमने क्या बोला, spinal cord and bony segment with associated structure करके सब फाइलम वर्टिब्रेट होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पर जाइए, अब मैमल में कैसे आ गया, ठीक है। तो the practice of nourishing the young on nutrient fluids generated by female mammary glands, MAMMARY GLNTS, mammary glands, put man in the class of mammals, ठीक है। तो इसलिए हम लोग क्या इस क्लास में जाते हैं, मैमल्स। मतलब हमारी मेमोरी जो मेमे है, पेक्टोरल मेमे, पेक्टोरल मेमे से मिल्क निकल रहा है, इसके कारण यंग वन नॉरिश हो रहे हैं और सकलिंग हो रही है, इस सब के कारण मैमल में आ गए हम लोग, ठीक है। फिर लिख लिए, फिर सब क्लास यूथेरिया में कैसे है, because of unborn young are developed in maternal womb Thus human being placed in sub class of Eutheria, ठीक है। तो यहाँ तक से हमारा क्लास आ गया। अब यहाँ से हमारा मेन चालू होता है कि भाई ऑर्डर क्या है। ऑर्डर अब हमारा क्या हो जाता है सर, प्राइमेट ऑर्डर, ठीक है। अब प्राइमेट ऑर्डर में दो तीन चीज़ें आती हैं, प्रोजिमियन, एंथ्रोपॉइड। प्रोजिमियन में हमारे लेमुर लोराइसिस ये सब आते हैं, फिर हमारा एंथ्रोपॉइड आता है, फिर एंथ्रोपॉइड में हमारा मंकीज़ का डिवीजन हो जाता है, कसीबॉइडिया, सर्कोपिथेकोइडिया और होमोनोइडिया। तो वाला हम सारा देखेंगे अब कैसे क्या चलता है। अब इस लिखते जाइएगा, आगे जैसा आएगा समझाते जाऊँगा, ठीक है। चाहे तो एक बार देख लीजिए पहले आप। ये तो हो गया हमारा ये, ठीक है। यहाँ तक हमने देख लिया कि सब क्लास तक कैसे होगा। अब प्राइमेट्स में मैन का कैसे क्या स्ट्रक्चर रहेगा वो देख लीजिए पहले। तो कहीं भी आपको अगर टैक्सोनॉमी ऑफ प्राइमेट आता है या प्राइमेटोलॉजी आता है या कैरेक्टरिस्टिक ऑफ प्राइमेट आता है तो आप ये वाला डायग्राम आराम से बना सकते हैं, ठीक है। प्राइमेट में है क्या, तो अभी तक हमने क्या किया था, किंग प्लेचेसन फाइव उसका हम ऑर्डर के नीचे हमें करना था सब कुछ, ठीक है। तो प्राइमेट ऑर्डर में दो सब ऑर्डर होते हैं, एक होता है प्रोजीमियन और एक एंथ्रोपॉइडिया। यहाँ पे से स्पेलिंग बहुत इंपॉर्टेंट रखिएगा, ANTHROPOIDA, Anthropoidea, ठीक है। अब एंथ्रोपॉइडिया में दो होते हैं इंफ्रा ऑर्डर, प्लेटिराइन और कैटेराइन। एग्जाम में क्या होता है, इतना लिखने का टाइम नहीं होता, इसलिए प्लेटिराइन और कैटेराइन को स्किप कर देता था। प्लेटिराइन कैटेराइन का ऐसा कोई इंपॉर्टेंस है नहीं, बस वो नोज की विड्थ के ऊपर रहता है। प्लेटिराइन मतलब बहुत वाइडर नोज वाले और कैटेराइन मतलब स्मॉलर नोज वाले, ठीक है। तो सब ऑर्डर ह्यूमन का क्या जाएगा, एंथ्रोपॉइडिया। फिर इंफ्रा ऑर्डर क्या जाएगा, कैटेराइन। फिर प्लेटिराइन के अंदर क्या आते हैं, सीबोइडिया, सर्कोपिटेकोइडिया और होमोनोइडिया, ठीक है। तो इंफ्रा ऑर्डर क्या आएगा, सीबोइडिया, सर्कोपिटेकोइडिया, होमिनोइडिया। स्पेलिंग देखिए, होमिनोइडिया, NOI आ रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे ये चीज़ अलग है, होमिनोइडिया, ठीक है। फैमिली हमारी क्या जाएगी फिर, अब होमिनोइडिया के अंदर तीन फैमिली है सर, यहाँ पे एंथ्रोपॉइडिया के अंदर थी, फिर होमिनोइडिया के अंदर तीन फैमिली, कौन सी तीन फैमिली है, पॉन्जिडे, हाइलोबेटिडे, होमिनिडे। पॉन्जिडे से क्या जाएगा, पैन पोंगो, यहाँ से क्या आएगा, चिम, गोरिल्ला, ओरेंगटम। हाइलोबेटिडे में हाइलोबेटिड, गिबन, सिमोंग, यहाँ पे क्या जाएगा, होमो, होमोसेपियन, होमोसेपियन सेपियन। तो अगर आपको मैं पूछूं कि मैन के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, तो ऊपर क्लास तक के तो हम लोग आगे ऑर्डर तक आ गए प्राइमेट, फिर हम क्या लिखेंगे, man belongs to sub order Anthropoidea, man belongs to infra order Catarrhine, जो देखा था man belongs to infra order Catarrhine, ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड में जो हमने देखा था। फिर मैन की फैमिली क्या जाएगी, होमिनोइडिया फैमिली, सुपर फैमिली जो बोलेंगे, और फैमिली क्या जाएगी, होमिनिडे, ठीक है, होमोनोइडे, ठीक है, ये इसकी फैमिली आ जाएगी। फिर इसके अंदर हमारा क्या जाएगा, जीनस होमो और फिर होमोसेपियन। तो अभी ये वाला रोके वाला डायग्राम नोट कर लीजिए अच्छे से। तो प्राइमेट के अंदर तो अगर मैन की प्लेस पूछी है तो हमें ये वाला भाग लिखना, अगर कोई भी प्राइमेट का पूरी कैरेक्टरिस्टिक आती है तो आप ये वाला डायग्राम आराम से बना सकते हैं, ठीक है।
तो चाहे तो पहले वाला डायग्राम आराम से बना लीजिए। इसको याद कैसे करना है, तो सर 3-4 बार पढ़ेंगे बहुत आसानी से याद हो जाएगा। प्राइमेट है, प्राइमेट में क्या है, प्रोजीमियन, ठीक है, फिर एंथ्रोपोइडिया, प्रोजीमियन और एंथ्रोपोइडिया, एंथ्रोपोइडिया हो गया, एंथ्रोपोइडिया में हमारी 3 फिर आ जाएंगी, सीबोइडिया, सर्कोपिटेकोइडिया, होमिनोइडिया। फिर होमिनोइडिया आ जाएगी, होमिनोइडिया में फिर 3 आ जाएंगी, पोंजिडे, हाइलोबेटिडे और होमिनिडे। फिर होमिनिडे के अंदर हमारा पैन पोंगो, फिर तो होमो आराम से आ जाएगा आपका। तो मैंने बस आपको ये सब याद करना, तो ये सब बहुत ईजिली याद हो जाएगा, एक बार 2-3 बार बस आपको पढ़ना है, सेम ही आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अगर आप बीच में एक्स्ट्रा करना चाहें तो प्लेटिराइन और कैटराइन को इंफ्रा ऑर्डर लेके ऑर्डर सब ऑर्डर के नीचे ये वाला बना सकते हैं, जो भी आपको बनाना है दोनों में से कोई भी डायग्राम। मैं प्लेटिराइन और कैटराइन स्किप कर देता था एग्जाम में, ठीक है। तो वीडियो रोक के चाहे तो ये वाला बना लीजिए, ये वाला बना सकते हैं, और ये आप बना चुके हैं, ठीक है। तो हमने ये देख लिया कैसा कैसा। अब हम इसमें आगे प्लेस ऑफ मैन की बात करते जाएंगे, तो वही लिखते जाइए। Thus within primate order there are two suborders, Anthropoid, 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 which includes ape, monkey and mankind. तो एंथ्रोपॉइड में क्या क्या आ रहा है सर? एप, मंकी और मैनकाइंड। एप मतलब देखें यहाँ से चिंपैंजी, गोरिल्ला, ओरेंगटन वगैरह सब बन रहे हैं सेम फैमिली में, ठीक है। एंथ्रोपॉइडा जो था हमारा सुपर ऑर्डर, सब ऑर्डर, इस सब ऑर्डर के नीचे जो भी आएगी फैमिलीज आती जाएंगी, फिर इसमें अंदर 3 फैमिली आएगी, सीबोइडिया, सर्कोपिटेकोइडिया, ये क्या है, मंकीज हैं, ठीक है। इनसे क्या बन रहा है, मंकी बन रहे हैं। होमिनोइडिया फैमिली, तो होमिनोइडिया में फिर अब 3 फैमिली डिवाइड होगी, पोंजिडे, हाइलोबेटिडे और होमिनिडे। इन दोनों से क्या बन रहा है, एप, और यहाँ पे क्या बन रहा है, मैन, ठीक है। तो आपके पास ये समझ आ रही है, यहाँ से एप बन रहा है, यहाँ से मैन बन रहा है और यहीं पे मंकी था, ठीक। तो इसको लिखते जाइए आप। तो हमने बोलिए 2 हो गए, और दूसरा क्या है, prosimian, PROSIMIN, prosimian includes TARSIR tarsier, LEMUR lemur and TREESHREWS tree shrews. Tarsier, lemur, tree shrews, जैसे आपने मेडागास्कर मूवी देखी होगी तो आपको दिखा होगा, ये देख लीजिए एक बार चाहे तो, ठीक है। ये हमारा होता है टार्सियर, लेमूर, लोराइसिस, ये सब हमारे क्या है, प्रोजिमियंस है, ठीक है। प्रोजिमियंस के साथ कोई स्पेशल कैटेगरी होती है, मैमल तो है बट ये बहुत अलग होते हैं, इनके ये सब जो हाथ वगैरह होते हैं छोटे होते हैं, हैंड लिम्ब, ट्रेल अलग होती है, इनका मूवमेंट अलग स्लो होता है, तो ये अलग कैटेगरी हो जाती है, ठीक है, प्रोजिमियंस। और फिर अगर हम ग्रेट एप्स की बात करें, जो हमारे एप होते हैं, तो ये होता है गोरिल्ला, ओरेंगटम, चिंपैंजी, ठीक है, मोनरो या फिर यहाँ पे हम लोग गिबन वगैरह बोलते हैं, ठीक है। तो गोरिल्ला, ओरेंगटम, चिंपैंजी, जब एप आएगा तो अपन ये पूरा डिस्कस करेंगे, तब इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह लिखनी होती है, तो अभी अपन इस पे थे, ठीक है। फिर इसमें लिखते जाएंगे। तो आपने देख लिया एंथ्रोपॉइड क्या है, आपने देख लिया प्रोजिमियन क्या है। आपके में ये सब नहीं आएगा कि प्रोजिमियन के बारे में लिखो 12.5 मार्क्स में, इतना नहीं पूछेगा। bpsc पूछता है तो इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही पूछेगा वो, ठीक है। चाहे तो आप पूरे पिछले साल के पेपर्स देख लिए, इसी पैटर्न पे क्वेश्चंस आते हैं। फिर और लिखते रहिए, within sub order of Anthropoidea, ANTHROPOIDA, Anthropoidea, इसी सब ऑर्डर में there are two infra order, CATARRHINES catarrhine and PLATYRRHINES platyrrhine. वो क्या बोल रहा है सर कि इसी जो सब ऑर्डर है, इसी सब ऑर्डर एंथ्रोपॉइडिया में दो इंफ्रा ऑर्डर है, प्लेटिराइन और CATARRHINE catarrhine, ठीक है। तो PLATYRRHINES platyrrhines और CATARRHINES catarrhines, ठीक है। कैटेराइन के नीचे क्या लिख लिया, ओल्ड वर्ल्ड मंकी, और प्लेटिराइन के नीचे क्या लिख लिया, न्यू वर्ल्ड मंकी। ये ओल्ड वर्ल्ड मंकी थे और ये न्यू वर्ल्ड मंकी थे, ठीक है। तो प्लेटिराइन बेसिकली क्या थे, इसके नीचे बस ये लिखिए, whose nostrils are usually flat and widely spaced, ठीक है। और कैटेराइन के साइड में लिख लिए, whose nostrils are usually narrow and closely spaced, ठीक है। ये सब हो गया। अब इसके नीचे thus man belongs to, man is clearly a CATARRHINE, spelling सही कर लिया, CATARRHINES, ठीक है, एक ही T है, CATARRHINE। Thus man is clearly a catarrhine, ठीक है। फिर within catarrhine there are, within catarrhine man belongs to super family of hominid या होमी HOMINOIDA, Hominoidea, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है कि विद इन कैटेराइन दो सुपर फैमिली है सर, सर्कोपिथेकोइडिया और होमिनोइडिया। मैन किस में बिलोंग करता है, होमिनोइडिया में, क्योंकि अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, प्लेस ऑफ मैन की, ठीक है। तो हमने देख लिया प्लेटिराइन क्या है, कैटेराइन क्या है, और फिर मैन कैटेराइन में भी होमिनोइडिया के अंदर बिलोंग करता है, ठीक है। Thus man belong to super family of Hominoidea, ठीक है। Hominoidea includes, Hominoidea HOMINOIDA, Hominoidea super family includes three family. अब इसके में तीन फैमिली है, पोंजिडे, हाइलोबटिडे एंड होमिनिडे, ठीक है। फिर Hominoidea super family includes three family in which Pongidae consist of great apes, Pongidae consist Of great apes, Hylobatidae, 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 Hylobatidae contains gibbons, Gibbon, gibbon and siamang, whereas Hominidae, ठीक है, Hominidae, Hominidae। Sir यहाँ पे बस देखना, ये थोड़ा सा चेंज हुआ, एंथ्रोपॉइडिया, DEA डिया, यहाँ पे भी होमिनोइडिया, सब कुछ ईया में चलता है, सर्कोपिटेकोइडिया, सीबॉइडिया, लेकिन जैसी फैमिली पे आओगे ना तो ए हो जाएगा, ईया से ए, ए, ठीक है, पोंजी डे, हाइलोबटी डे, होमिनिडे, ठीक है, ये सब। तो हाइलोबटी डे, तो ये सब अपना हो गया। फिर होमिनिडे पे थे हम लोग। 10 Hominidae consist of human, ठीक है। फिर इसमें लिखिए the hominid family. अब हम लोग ये सब एक्सप्लेन नहीं कर रहे कि पैन में चिंपैंजी आ गए, पैंगो में गोरिल्ला आ गए, ये सब इतना हमको एक्सप्लेन नहीं करना है, या फिर अभी लिख लीजिए इसको, ये सब अगर लिख लेंगे तो प्राइमेट ऑर्डर भी अगर आएगा तो आपको ये सब लिखना रहेगा, लिख लीजिए। The family Pongidae has two living genus Pan and Pongo. तो जो जेनस है दो हैं, पैन एंड पोंगो। फिर आगे लिख ही सकते हैं पैन एंड पोंगो। तो पैन फिर से चिंपैंजी निकला था, पोंगो से गोरिल्ला निकला था, और ये तो आप लिख लेंगे, ठीक है। इतना डायग्राम बना देंगे तो काफ़ी रहेगा। फिर लिखिए पोंगो, पोंगो वाला नहीं, फिर ये लिखिए, फिर फाइनल ये the hominid family today, जो होमिनिड फैमिली अब जो हमारी ये वाली आ रही है ना, ये the hominid family today has only one surviving genus that is Homo. Hominidae family में अभी बस एक ही सर्वाइविंग जीनस है जो कि क्या है, होमो, ठीक है। It also produce at least one another, मतलब एक और जीनस था होमो के अंदर बहुत सारे थे, जैसे ऑस्ट्रेलोपिथेसाइन था, ठीक है, होमो था, लेकिन अब ऑस्ट्रेलोपिथेसाइन वगैरह ये सब खत्म हो चुके हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या बोलेंगे, ऑस्ट्रेलोपिथेकस तो मतलब एक्सटेंट हो चुका है, तो उसको यहाँ लिख ही लेते हैं, लिख लिए। Homo also produced one another identified genus Australopithecus, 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 which got extinct, and finally within genus Homo there is only one survival species of mankind, that is sapiens. तो हम क्या बोल रहे हैं sir, within Hominidae family we have only one surviving genus Homo and one surviving species Homo sapien, ठीक है। तो होमिनिडे में हमारे पास एक सर्वाइविंग जीनस है होमो, उसमें एक सर्वाइविंग स्पीसीज क्या है, होमो सेपियन। तो ये पूरा आएगा अगर आपका प्लेस ऑफ मैन आ जाएगा, ठीक है। तो प्लेस ऑफ मैन में आप आराम से पूरा डायग्राम बना सकते हैं।
ठीक है, हमने इसे याद करने का तरीका भी देख लिया, king play chess on fire green square, king play chess on fire green square. तो kingdom, phylum, class, order, family, genus और स्पीसीज। तो ये आपका जाएगा, यहाँ तक हमने देखा था। फिर ऑर्डर से अगर आपको देखना है तो सर प्राइमेट्स होते क्या हैं, तो प्राइमेट में दो टाइप के ऑर्डर आते हैं, प्रोजीमियन, एंथ्रोपॉइडिया, सीबोइडिया, सर्कोपिटेकोइडिया, होमिनोइडिया वगैरह, ये सब, ठीक है। प्रोजीमियन मतलब लेमूर, लोराइसिस आपने मेडागास्कर मूवी में देखी होगी, ठीक है। और ये हमारे क्या है, ग्रेट एप आ गए, ठीक है। और फिर आपका ह्यूमन तो आपने देखा ही होगा। तो सर प्राइमेट है क्या बेसिकली? अब क्वेश्चन आता है कि ये हो गया हमारा पूरा प्लेस ऑफ मैन। अगर आपको प्लेस ऑफ मैन डिफाइन करना है, फिर हमने बोला था प्लेस ऑफ मैन अगर आपको डिफाइन करना है तो आप वहाँ तक तो डिफाइन कर दिए थे आप लोग, मतलब ये। और ऑर्डर से कहाँ से डिफाइन करना, ऑर्डर से फिर ये वाला भाग को आपको डिफाइन करते आना है। तो ये पूरा प्लेस ऑफ मैन होते जाएगा कि ऑर्डर प्राइमेट, ऑर्डर प्राइमेट के अंदर हमारा क्या आएगा, सब ऑर्डर, सब ऑर्डर क्या आएगा, सुपर, यहाँ पे इंफ्रा ऑर्डर भी आ सकता है चाहो तो, जहाँ देखा था कैटेनाइन, तो sub order, super family Hominidae, family Hominoidea, ठीक है, Hominoidea super family, family Hominidae, फिर जीनस होमो, फिर species Homo sapien, sub species Homo sapien sapien, ठीक है। तो ऐसे करके आपका पूरा प्लेस ऑफ मैन बनता जाएगा, ठीक है। यहाँ से हमने क्लास तक देख लिया था, फिर ऑर्डर वहाँ से यहाँ से हमने ऑर्डर देख लिया था, और इसको हमने बस क्यों लिया था, बस ये जो है हमारा इंफ्रा ऑर्डर वाला बस एक ही एक्स्ट्रा पॉइंट है इस वाले डायग्राम में, ठीक है। तो आपने ये वाली सारी डायग्राम बना ही लिए होंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमारा क्या हो गया sir, place of man in animal kingdom खत्म हो गया, ठीक है। अब हमारा आता है कि सर प्राइमेट क्या है, ठीक है। प्राइमेटोलॉजी है, पूरा प्राइमेट है। तो हमने मैन ये प्राइमेट अभी क्यों देखा, प्राइमेट प्राइमेट अब से कर रहे हैं, तो देखिए नॉर्मल समझिए कि प्राइमेट है क्या। तो प्राइमेट सर एक्चुअली उन लोगों की कैटेगरीज को बोला गया ना, एक हमने क्या बोला कि एक ऑर्डर था, ठीक है, एक ऐसा ऑर्डर बना दिया गया प्राइमेट। उस ऑर्डर में कौन लोग आ रहे थे, वो सारे मैमल्स आ रहे थे जिनके की हाथ वगैरह कुछ अपोजिबल हो रहे थे, जिनके की हाथ प्रीहेंसाइल हो गए थे। प्रीहेंसाइल का मतलब होता है पकड़ना। तो देखिए हमारा थंब अपोजिबल है, पाँव का थंब देखिए हमारा ऐसी चार उंगलियां होती है, पाँव का थंब ऐसे ही निकलता है, पाँव के अंगूठे से आप कुछ पकड़ सकते नहीं, लेकिन ये वाला अंगूठा हम क्या होता है प्रीहेंसाइल, अपोजिबिलिटी, अपोजिट हो गया, अपोजिट हो गया, उसके कारण प्रीहेंसिबिलिटी, पकड़ने की हमारे पास पावर आ जाती है, तो ये होती है प्रीहेंसिबिलिटी। तो ये सब कैरेक्टरिस्टिक आ रही थी, वो लोग आर्बोरियल नेचर के थे, ट्री पे रह रहे थे, तो ये सब कुछ अलग कैरेक्टरिस्टिक के कारण एक अलग ऑर्डर बना दिया, और इस प्राइमेट में फिर अलग अलग स्पीसीज आने लगी। अभी हमने देखा था प्राइमेट में क्या क्या आता है हमारा, हमने देखा था सर हमारा मंकीज आते हैं, new world monkey, old world monkey, ape आते हैं, ओरेंगटम, गोरिल्ला, चिंपैंजी वगैरह, और मैन आता है, ये सब। और भी हैं, प्रोजीमियंस वगैरह भी आते हैं, प्रोजीमियंस हमने ऊपर देख लिए। तो ये सारी चीज़ें प्राइमेट में थी। तो आपका क्वेश्चन कैसा आता है, आपका क्वेश्चन कैसा आता है कि कैरेक्टरिस्टिक ऑफ प्राइमेट लिखो, प्राइमेट ऑर्डर के बारे में बताइए, ठीक है। और आपका ये आता है कि प्राइमेट में दो प्राइमेट के बीच में कंपैरिजन पूछता है, जैसे कि मैन और एप के बीच में कंपैरिजन पूछेगा, या फिर एप की कैरेक्टरिस्टिक वगैरह पूछेगा। तो अब अपन लोग इस चीज़ को टैकल करते हैं। तो अभी हम लोग आ जाएंगे प्राइमेट पे।
ये आपको बता दिया, कोई भी आपका क्वेश्चन है प्राइमेट, प्राइमेट टेक्सोनॉमी वगैरह, ये आराम से आप ये डायग्राम बना सकते हैं। 3-4 बार पढ़े बहुत आराम से याद होता है। प्राइमेट, प्राइमेट में क्या है हमारा प्रोजीमियन, एंथ्रोपोइडिया। एंथ्रोपोइडिया के अंदर हमारा क्या आ जाएंगी प्लेटेराइन, कैटेराइन। प्लेटेराइन के अंदर सीबोइडिया, कैटेराइन के अंदर यहाँ पे सर्कोपिटेकोइडिया, एंथ्रोपोइडिया, ठीक है, होमिनोइडिया, सॉरी हाँ होमिनोइडिया। फिर उसके नीचे होमिनोइडिया में हमारी 3 फैमिली आ जाएंगी, पोंजिदे, हाइलोबटिदे और होमिनिडे। फिर पोंजिदे में पैन पोंगो, यहाँ पे हाइलोबेटिड और यहाँ पे तो होमो सेपियन, होमो सेपियन सेपियन, ठीक है। तो ऐसे 2-3 बार भी इसको बोलेंगे, मैंने जो बोला है उसी को थोड़ा पीछे करके 2-3 बार सुनिएगा, ऐसे याद हो जाएगा। बस थोड़ा सा राइम का ध्यान रखना है यहाँ पे, ठीक है ना। राइम रिदम का कैसे ध्यान रखना है, यहाँ पे क्या ईया ईया चलेगा सब कुछ, ठीक है ना सर। सुपर फैमिली था सीबॉइडिया, सर्कोपिथेकोइडिया, होमिनोइडिया, फिर यहाँ पे क्या जाएगा ए, पोंजिडे, हाइलोबटिडे, होमिनिडे, ठीक है। यहाँ पे सर ये ध्यान रखना, इन दोनों में अंतर मत कर देना। होमिनोइडिया सुपर फैमिली है और होमिनिडे फैमिली है, ठीक है। होमिनोइडिया में एप भी आ रहे हैं और मैन भी आ रहा है, लेकिन होमिनिडे में सिर्फ और सिर्फ मैन आ रहा है, इसमें एप नहीं आ रहे, ठीक है, क्योंकि इनकी तो अलग से फैमिली हो गई फिर, ठीक है। तो ईया में कौन है, एप और मैन दोनों है होमिनोइडिया, लेकिन होमिनिडे में सिर्फ और सिर्फ मैन है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें ऐसे याद रखेंगे, बहुत ईजिली याद रहेगा। फिर ये क्या प्राइमेट। फिर अब हमारा आता है कि सर तो प्राइमेट का एवोल्यूशन कैसे होता है। तो प्राइमेट फैमिली ट्री देखें तो सबसे पहले हम लोग क्या बोलते हैं कि प्राइमेट में सबसे पहले कौन आए थे, प्रोजीमियन आए थे, ठीक है। 60 to 65 million year ago, MY के मिलियन ईयर अगो, तो 60 to 65 million year ago prosimian आ गए। प्रोजीमियन के बाद क्या है, न्यू वर्ल्ड मंकी आए, ठीक है। न्यू वर्ल्ड मंकी के बाद ओल्ड वर्ल्ड मंकी आए, उसके बाद लेसर एप आए जैसे गिबन वगैरह, फिर बाद में सबसे लास्ट में ग्रेटर एप का हुआ, greater ape chimpanzee, gorilla, orangutan. Orangutan 12 million year ago, gorilla 7.8, chimpanzee 6 to 7 और फिर प्रेजेंट ह्यूमन आया। तो आप चाहो तो ये वाला डायग्राम ऐसे फटाक से बना सकते हैं। कहीं भी आपको अगर आ जाए कि प्राइमेट का एवोल्यूशन कैसे क्या हुआ था, राइट अबाउट प्राइमेट, तो एक प्राइमेट फैमिली ट्री या प्राइमेट एवोल्यूशन करके लिख सकते हैं। तो इसमें इसलिए स्लो स्लो जा रहे हैं क्योंकि आपके पास वर्ड्स बहुत सारे आ रहे हैं, नए नए नाम आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। प्रोजीमियन 2-3 बार पढ़ेंगे याद हो जाना है। प्रोजीमियन, प्रोजीमियन कौन थे, अलग ही ध्यान आ रहा है कि हाँ भाई ये मेडागास्कर मूवी वाले सब, इनका जो कैटेगरी थी पूरी, इनको हमने क्या बोल दिया था, प्रोजीमियन बोल दिया था, ठीक है। तो वही है। फिर new world monkey, old world monkey, ठीक है। न्यू वर्ल्ड मंकी में स्पाइडर मंकी ये सब आते हैं, ओल्ड वर्ल्ड मंकी में लंगूर्स वगैरह आते हैं, ठीक है। तो ये सब आएगा आपका। फिर लेसर एप, गिबन वगैरह आते हैं। गिबन के बाद ग्रेटर एप में 3 बताया था आपको, गोरिल्ला, चिंपैंजी, ओरेंगटन। अब इनमें अंतर क्यों आता है, क्योंकि आप ये देखो गिबन वगैरह जो होते हैं छोटी हाइट, हाथ बहुत लंबे होते हैं, तो ये सब होता है। लेकिन गोरिल्ला और ओरेंगटन और चिंपैंजी इससे ज़्यादा डेवलप माने जाते हैं, तो उनके बॉडी फीचर्स से अलग होते हैं, इसलिए इन तीनों को क्या बोलते हैं, ग्रेटर एप, इसको क्या बोलते हैं, स्मॉलर एप, ठीक है, लेसर एप बोलते हैं, LESS या लेसर एप।
ये वाला डायग्राम हम बना लेंगे, ठीक है। फिर ये इनका पूरा इवोल्यूशन वाला था कि कैसे कब कब किस किस पीरियड में क्या क्या हुआ था। देखिए मैंने ज़्यादा से ज़्यादा आपको यहाँ पे डायग्राम के फॉर्म में देने की कोशिश की, क्योंकि फिर इसको आप थ्योरी के फॉर्म में लिख सकते हैं, तो डिक्टेट करते रहेंगे, लेक्चर बहुत लंबे होते जाएंगे और फिर वही चीज़ आपको डराती रहेगी कि यार इतने सारे पन्ने हो गए अब कैसे क्या पढ़े, तो उसकी अपन को इतनी ज़रूरत है नहीं, ठीक है। तो अभी हमने क्या पढ़ लिया कि place of man in animal kingdom, अब हम क्या पढ़ रहे हैं कि प्राइमेट क्या है, ठीक है। तो अभी हेडिंग डालिए आप प्राइमेट। अभी आपको बस ये कुछ वो सब मिल गया है, डायग्राम वगैरह मिल गया कि आप प्राइमेट में क्या क्या लिखेंगे, ठीक है। तो सबसे प्राइमेट में हम प्राइमेट देखेंगे, प्राइमेट क्या होते हैं। फिर एक फेमस पर्सन है माइवर्ट की डेफिनेशन चलती है प्राइमेट में, वही डेफिनेशन कैरेक्टरिस्टिक का फॉर्म हो जाती है, फिर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ प्राइमेट, फिर मैंने एक यूनिक प्राइमेट क्यों है, और फिर डिफरेंसेस वगैरह पे आएंगे। तो लिख लीजिए primate, order primate, ORDR order, PRIMAT order primate contains variety of SPCIS species which are tree dwelling and arboreal in nature। ये एक नॉर्मल हमने इंट्रोडक्शन दिया कि ऑर्डर प्राइमेट क्या है, बहुत सारी स्पीसीज हैं जो कि ट्री ड्वेलिंग और आर्बोरियल है नेचर में, यह हमारा क्या हो जाएगा, ऑर्डर ऑफ प्राइमेट हो जाएगा, ठीक है। और लिखते हैं ये प्राइमेट है क्या हमारा, फिर लिखिए Mivart, MIVART Mivart give, Mivart define, या माइवर्ट ने जो प्राइमेट की डेफिनेशन दी थी तो उस पर लिख लीजिए MIVRT Mivart define primate as mammals which have properties like या कैरेक्टरिस्टिक्स लाइक, ठीक है। तो सबसे पहले अंगीकुलेट, जैसे करते आ रहे ऐसे करके अंगीकुलेट, और किसको लिखा है क्या डायग्राम में होगा तो मैं आपको देता, आप बस लिखते जाते। माइवर्ट, ठीक है, मेरे ख्याल से नहीं है माइवर्ट की डेफिनेशन, चलिए ठीक है कोई नहीं, स्किप हो गई होगी माइंड से, क्योंकि मैंने लाया तो था, फोटो तो खींचा था कि मैं आपको सीधा दे दूंगा, आप लोग लिख लेंगे। चलिए ठीक है, मैं बोलते जाता हूँ, आप लोग लिख लेते रहिए। तो पहले पॉइंट में लिखिए primates are unguiculate, UNGILUCAT, unguiculate, ठीक है। अंगीकुलेट मतलब ये जो है ना हमारे पास नेल्स हैं, तो primates are unguiculate, UNGICULAT unguiculate, comma claviculate, CLAVICULAT claviculate, claviculate मतलब कॉलर बोन, ठीक है। तो हमने क्या बोला, primates are unguiculate, UNGICULAT unguiculate, claviculate CLAVICULAT claviculate, placental mammal PLACENTL placental, MAMML mammal, ठीक है। तो तीन चीजें आपकी हुई, अंगीकुलेट, क्लेविकुलेट, प्लासेंटल मैमल, इसे ऐसे याद करते चलना अपन को, ठीक है। Unguiculate, claviculate, placental mammal with, अब हम ऊपर से चालू करेंगे, तो ऊपर में सबसे पहले हमारा क्या आएगा, ब्रेन, ब्रेन के बाद क्या आएगी, आईज के सॉकेट वगैरह, फिर चेहरा वगैरह, फिर पेक्टोरल में वगैरह, यहाँ पे छाती अपने ब्रेस्ट में, ठीक है, ये सब आएगा। With brain with BRAIN brain, अभी सेकंड लाइन में जाएगा, brain with Posterior lobe, POSTERIOR posterior, LOB posterior lobe, brain है, ब्रेन में पोस्टीरियर लोब है पीछे हमारा, ठीक है। एंड कैल्केराइन फिशर, मतलब ब्रेन ऐसा होता है बीच में देखिए आप लाइन एक होती है वो ये calcarine fissure. And CALCERINE FISSURE, तो brain with posterior lobe, POSTERIOR posterior LOB lobe comma and calcarine fissure, CLCERINE calcarine FISSURE fissure. तो ब्रेन हो गया, ब्रेन के बाद क्या जाएगा ऑर्बिट, फिर ऑर्बिट्स एनसर्कल बाय बोन, मतलब हमारी आँख की ऑर्बिट है, देख रहे हैं यहाँ पे हड्डियाँ रहती है वही सब orbit, ENCIRCLE encircled by bone, orbit हो गया। अब क्या है दांतों पे, तो टीथ, नेक्स्ट पॉइंट आ जाएगा teeth, three kinds of teeth at at least one stage of life. At least तीन टाइप के टीथ होते हैं एक स्टेज ऑफ लाइफ। जैसे अभी करंट हम लोग बोले कि ह्यूमन हमारे यहाँ कैसे कैसे होते हैं, ऐसा अगर हम लोग बनाएंगे तो करंट हमारे यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है हमारा इंसीजर, इंसीजर के बाद क्या होता है कैनाइन, कैनाइन के बाद यहाँ पे क्या आते हैं प्री मोलर, फिर हमारे क्या होते हैं मोलर, ठीक है। तो हमारे चार टाइप के होगा, इंसीजर, कैनाइन, प्री मोलर और फिर मोलर। ये अभी डायग्राम आएगा पूरा तो इसमें कोई दिक्कत है नहीं आगे। तो मिनिमम तीन टाइप के तो होते हैं एक स्टेज में, तो ये हो गया, ठीक है। फिर तीस से अब नीचे जाएंगे तो यहाँ पे तो हम लोग बोले छाती पे, तो हम क्या बोलेंगे two pectoral mammae, PECTORL pectoral, MAMME two pectoral mammae, ठीक है। अब सारा सेक्स ऑर्गन्स को, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को डिस्कस करें तो तीन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की बात करता है, two pectoral mammae, penis PNIS penis, PENDULOUS pendulous, मतलब वो क्या बोलता है कि पेनिस जो लटकता रहता है, पेंडुलस वैसा वाला, penis pendulous, and testis scrotal, TSTS testis, SCROTL, testis पे थोड़े रिंकल्स वगैरह वो सब होते हैं, तो testis scrotal and a well developed caecum, digestive system का पार्ट है, and a well DVLOP developed CACUM well developed caecum, मतलब कि डाइजेशन ऑफ सेल्यूलोज में काम आता है हमारा, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट पर जाइए, इनर मोस्ट डिजिट। अब ये सारा हमारा बॉडी का हो गया, अब हम इसकी बात कर रहे थे कि inner most digit of at least one pair of extremities are opposable. फिर next point, last point, hallux with a flat nail और नन, ठीक है। तो ये होगी माइवर्ड की डेफिनेशन। तो माइवर्ड की डेफिनेशन का पता फायदा क्या है इसको याद करने का, बोलेंगे आप कि हाँ सर बहुत बड़ी डेफिनेशन है ये सब क्या करें, लेकिन माइवर्ड की अगर आपने डेफिनेशन याद रखें तो आपको कैरेक्टरिस्टिक ऑफ प्राइमेट आया सर, सारी डेफिनेशन लिख दी, आपको आया एप और मैन में डिफरेंस, ठीक है। तो हम क्या बोले कि सर माइवर्ड की डेफिनेशन का फायदा क्या है, माइवर्ट ने जो इतनी बड़ी डेफिनेशन दी है इसका फ़ायदा क्या है? तो माइवर्ट की डेफिनेशन से देखो आप क्या क्या लिख सकते हो। अगर आपको प्राइमेट के बारे में 12.5 मार्क्स का क्वेश्चन आ गया, ठीक है, मैं ये बोल रहा हूँ इसीलिए ये टॉपिक बहुत ईजी है। अगर इसको ऐसे पढ़ा जाए ना कि एक ही चीज़ को आप चार टाइप के आंसर्स में यूज़ कर सकते हैं, तो अगर आपको प्राइमेट के बारे में 12.5 मार्क्स से आएगा तो आप प्राइमेट की डेफिनेशन दोगे, डेफिनेशन पर अगर कैरेक्टरिस्टिक्स आपको ध्यान नहीं है तो आप यही वाली कैरेक्टरिस्टिक्स सारी लिख दो प्राइमेट की, सारी प्राइमेट की कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है। आपको आ गया कि मैन एंड प्राइमेट में 50 मार्क्स का आपका क्वेश्चन आ गया, मैन एंड एप में, ठीक है, 50 मार्क्स का मैन एंड एप में क्वेश्चन आ गया कि सिमिलरिटीज एंड डिफरेंसेस लिखो। अब आपको सिमिलरिटीज नहीं पता, आप क्या लिखो सर, आप सारी ये जो माइवर्ट की डेफिनेशन है इसकी कैरेक्टरिस्टिक सिमिलरिटी की हेडिंग डाल के लिख दो, क्योंकि दोनों प्राइमेट हैं और ये दोनों प्राइमेट की कैरेक्टरिस्टिक है। दोनों में ब्रेन होगा, दोनों में पोस्टीरियर लोब होगा, दोनों में कैल्केराइन फिशर होगा, दोनों में पेक्टोरल मेमे होंगे, पेनिस पेंडुलस, टेस्टिस स्क्रोटल, पूरे कॉमन है, ठीक है। ये और अगर सीधे प्राइमेट डेफिनेशन या फिर कोई एप भी आता है तो उसमें भी आप इन सबका अगर आपको नहीं है कंटेंट पता तो आप ये सब यूज़ कर सकते हो कि कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एप ऐसा करके। तो आप समझ रहे कि आप इसकी डेफिनेशन को कई जगह यूज़ कर सकते हो। अब इसको याद कैसे किया जाए माइवर्ट की डेफिनेशन को, जो आपने नोट दिए हैं उसमें ही देखिए, या फिर मैं जो जैसे करते आ रहा हूँ वैसे देखते हैं। तो हमने क्या बोला, माइवर्ट ने क्या बोला that primate क्या है, तो माइवर्ट क्या बोलता है, प्राइमेट्स are अंगीकुलेट, मतलब हमारे क्या है सर, हमारे यहाँ पे नेल्स वगैरह, तो प्राइमेट्स are अंगीकुलेट, क्लेविकुलेट और फिर हमारी प्लासेंटा, तो प्लासेंटल मैमल। तो तीन चीज़ें आ जाएंगी पहले, उसके बाद ऊपर से चालू करेंगे with brain with a posterior lobe and calcarine fissure, तो ब्रेन में पोस्टीरियर लोब है और एक कैल्केराइन फिशर है। फिर उसके बाद क्या जाएंगे, फिर आंखों पे आएंगे ऑर्बिट्स एनसर्कल बाय बोन्स, दिमाग से आंखों पे आ गया। फिर आप कहाँ पे आ जाएंगे, टीथ पे जाएंगे। फिर three kind of teeth at least one stage of life बोला हमने।